हेलो एवरीवन, आज हम लोग पढ़ने जा रहे हैं Virtualization का कॉन्सेप्ट। ये जो टॉपिक है ये मेनली Cloud Computing का टॉपिक है। Virtualization Cloud Computing का बहुत ही इम्पॉर्टेंट एक कॉन्सेप्ट है जो आप लोग को जानना ज़रूरी है। इसके पहले क्लाउड compute, कंप्यूटिंग की जो पढ़ाई हुई है उसमें आपको बेसिक Cloud Computing के कितने Types होते हैं उन सब के बारे में बताए गए हैं। लेकिन अगर आप कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम देते हो या फिर Cloud Computing का आप पढ़ाई कर रहे हो उसमें आपको आ, कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स कवर करने हैं तो बेसिक लेवल पे ही आपको Virtualization भी कंप्लीट करना होगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं अपना टॉपिक। मेनली Virtualization जो होता है क्यों डेवलप किया गया है, क्यों ये कॉन्सेप्ट आया है, उसको पहले हम लोगों को समझने की ज़रूरत है। फिर Virtualization होता क्या है उस पर बात करेंगे। आ, अभी क्या है, जैसे एक कॉन्सेप्ट हम लोग समझते हैं कि हमारे पास सोर्स है, रिसोर्स है हमारे पास कुछ लाइक सीपीयू, storage. हम लोग एक कंप्यूटर पे एक operating system इंस्टॉल करके और कुछ applications को रन करते हैं। मतलब एक सिस्टम और एक रिसोर्स का यूज़ हम लोग सिर्फ एक operating system के लिए कर रहे हैं। लेकिन अगर हमारे पास काफ़ी सारे रिसोर्स हैं और हम उस रिसोर्सेज को मल्टीपल operating systems को दे पाएँ तो फिर क्या मतलब, अगर बहुत सारे प्रोसेसेस एक साथ उसमें ऑपरेटिंग सिस्टम्स रन कर पाएँ, मतलब आपका फुल यूटिलाइजेशन हो रहा है सीपीयू का, storage का और लाइक जो भी आपके पास रिसोर्स है उसका। तो ये है कॉन्सेप्ट हाइपरवाइ hypervisor, जो टर्म इसमें यूज़ होता है। मेनली इस कॉन्सेप्ट को हम लोग कहते हैं Virtualization. आइए देखते हैं क्या है। Virtualization is a technique in which multiple VM, यहाँ पे वीएम क्या है, मल्टीपल वीएम, वीएम यहाँ पर है virtual machine, virtual machine, virtual machine या फिर आप इसको कहिए गेस्ट्स। लाइक यहाँ पर काफ़ी सारे रिसोर्स हैं और अगर हम as a guest, guest one, as a guest हम लोग यहाँ पे कनेक्ट करना चाहें तो वो कनेक्ट हम लोग Virtualization के कॉन्सेप्ट से कर पाएँगे। लाइक like, uh, अगर अभी आप एक कॉन्सेप्ट देखिए, आप यहाँ पे बैठे बैठे अपना वर्क फ्रॉम होम कर रहे हो, कुछ स्टूडेंट्स कनेक्ट कर रहे हैं अपने ऑफिस के सर्वर पे, तो ये सब चीज़ें जो है कॉन्सेप्ट, ये Virtualization का कॉन्सेप्ट है। आप एक होस्ट हो, एक गेस्ट हो, यहाँ पे virtual machine हो आप एक, जो कि कनेक्ट कर पा रहे हो मेन रिसोर्स से। ये किसके थ्रू हो पा रहा है? ये वीएमएम के थ्रू हो पा रहा है। वीएमएम मतलब hypervisor.
ठीक है, virtual machine मॉनिटर। होता क्या है कि virtualization is a technique in which multiple VM are multiplexed in a same hardware machine. Same hardware को मल्टीपल operating system या मल्टीपल मशीन्स यूज़ कर सकती है, उसके रिसोर्सेज को यूज़ कर सकती है, लाइक उसकी storage डिवाइस को यूज़ कर सकती है, उसके सीपीयू को यूज़ कर सकती है, उसकी मेमोरी को यूज़ कर सकती है और सेम टाइम पर यूज़ कर सकती है। ठीक है, तो क्या ड्रॉबैक्स थे? लाइक हम लोग पहले क्या कर रहे थे कि एक मशीन एक operating system ही इंस्टॉल कर पा रही थी और उसमें सेवरल applications हम रन कर रहे थे। लेकिन अभी हमने क्या किया, अभी इसमें डिसएडवांटेज क्या था? इसका बिग डिसएडवांटेज ये था कि machine utilization is very low, most of the times it is below than 25%। मतलब आपका जो मशीन है वो फुल्ली यूटिलाइज ही नहीं हो पा रहा है। तो ऐसा अगर यूटिलाइज नहीं हो रहा है तो हम तो ऐसा कर सकते हैं ना कि अगर हमारे पास 100% कैपेसिटी है और some device is using only 25%, then we can allot other operating system और other devices to that resources, right. हम लोग ये तो कर सकते हैं ना कि हम लोग उस मशीन को किसी और डिवाइस को प्रोवाइड, अ, अ, करें जिसको उसकी ज़रूरत हो। तो ये कॉन्सेप्ट जो है मल्टी, आप समझ लो कि मल्टी, मल्टीपल operating system आपका रन करवा सकता है virtualization concept. Multiple operating systems can run on one single computer concurrently by using the concept of virtualization. Okay, एक चीज और है, ये एब्स्ट्रैक्शन का कॉन्सेप्ट भी अप्लाई करता है। इसका क्या मतलब होता है? लाइक like, मान लीजिए आप एक virtual machine हो जो कि आप कहीं और बैठे हो और रिसोर्सेज कहीं और का यूज़ कर रहे हो, लेकिन आपको ज़रूरत है किसी चीज़ की जिसका नाम है ए, तो वो आपको सिर्फ ए ही प्रोवाइड करेगा। आपको अपने, अपने डिवाइस का, अ, क्या है, उसका इम्प्लीमेंटेशन कैसे हुआ है, उसका डिटेल्स आपको नहीं देगा। आपको जितनी ज़रूरत है बस उतनी ही चीज़ें आपको प्रोवाइड की जाएगी। To simplify the use of the underlying resources, example by removing details of the resources और स्ट्रक्चर। ये कॉन्सेप्ट है एब्स्ट्रैक्शन का। अब क्या है कि instead of purchasing and maintaining an entire computer for the application, each application can be given its own operating system and all those operating systems can reside on a single piece of hardware. आपको ज़रूरत नहीं है कि आप अपने किसी एक ऐप को या कुछ ऐप को चलाने के लिए आप पूरा से हार्डवेयर सिस्टम को ही आप, आप मतलब बना दो, खरीद के लेके आओ, उतना इन्वेस्ट करो, ज़रूरत नहीं है। सिंपली एक कॉन्सेप्ट है पे फॉर यूज़ का कि आपको जितना भी रिसोर्सेज चाहिए उसको पे करो और यूज़ करो, बस हो गया। रेंटल टाइप का कॉन्सेप्ट है कि आप रेंट लो और यूज़ करो।
तो Virtualization मेनली जो है आपका वो आपके लाइक बहुत फ्लेक्सिबिलिटी आपको देता है और ये मतलब आप जितना पे करोगे उतना ही आपको यूज़ हो, होगा। और एक चीज़ और है, ये अवेलेबल हमेशा होता है, मतलब कुछ फीचर्स इसके ऐसे हैं जो आपको हमेशा मिलते रहता है। <clears throat> यहाँ पर कुछ कंसेप्ट है V M, V M M, last में देखिए मैंने लिखा हुआ है V M, V M M, hypervisor, guest. V M जो होता है वो virtual machine उसको बोलते हैं, जैसा कि मैंने पहले बताया। वी एम एम होता है virtual machine मॉनिटर, hypervisor को ही हम लोग वी एम एम कहते हैं। और अभी हम लोग देखेंगे hypervisor का कॉन्सेप्ट भी। होस्ट क्या होता है? होस्ट मशीन होता है system where the V M M resides, जहां पर आपका वी एम एम मतलब hypervisor को आप रिसाइड करते हो, रखते हो, उसको कहते हैं होस्ट। गेस्ट क्या कह, गेस्ट क्या होता है? गेस्ट एक टर्म है, गेस्ट मतलब virtual machine, जो मशीन बाहर से कनेक्ट होता है आपके रिसोर्स को यूज़ करने के लिए, उसको हम लोग कहते हैं virtual machine. और सबसे बड़ी बात क्या है कि ये जो मशीन कनेक्टेड होते हैं उनको ये भी नहीं पता होता है, लाइक मशीन, उस मशीन को ये लगता है कि मेरे पास ये खुद का इतना रिसोर्स है, खुद का इतना सीपीयू है, मतलब खुद को वो ऐसा समझता ही नहीं है कि हम किसी और रिसोर्स को यूज़ कर रहे हैं। इस टर्म को क्या बोलेंगे? OS assumes complete control of the underlying hardware. उसको लगता है कि इस हार्डवेयर पे मेरा ही कंट्रोल है और हर एक virtual machine को यही लगता है। ठीक है, कोई ऐसा नहीं समझता है, मतलब मशीन लाइक मेरा कंप्यूटर को अगर असाइन किया गया है, हमने असाइन किया एक सीपीयू, एक मेमोरी और सम लाइक storage हमने इसको असाइन कर दिया अपने कंप्यूटर को, ठीक है, तो एज अ virtual machine ये कनेक्टेड है, बट ये बात इसको पता नहीं होती है कि ये वर्चुअली इसको यूज़ कर रहा है। इसको ऐसा लगता है ये टोटल इसी का है, और ऐसा ही हर सिस्टम को लगता है, हर virtual machine को यही चीज़ लगता है। ठीक है, मतलब यहाँ पर अगर हम इसको सिंपल करें तो कॉन्सेप्ट कुछ ऐसा है कि यहाँ पर आपका हार्डवेयर है, यहाँ पर आपका operating system है, guest operating system, guest operating system, guest operating system, और यहाँ पर बीच में एक लेयर है जिसको हम लोग कहेंगे hypervisor. ठीक है, आइए हम लोग समझते हैं hypervisor क्या होता है। Hypervisor और virtual machine मॉनिटर, हम लोग किसको कहते हैं virtual machine मॉनिटर। Hypervisor क्या है? Hypervisor और virtual machine monitor is computer software, firmware और हार्डवेयर। ये कुछ भी हो सकता है, एक सॉफ्टवेयर लेयर भी हो सकता है, फर्मवेयर भी हो सकता है और एक हार्डवेयर भी हो सकता है। Mostly it is a type of software. Creates and runs virtual machines, जो कि virtual machine को क्रिएट करता है और रन करने में हेल्प करता है और यूज़ करने में हेल्प करता है इस storage डिवाइसेस को।
A computer on which a hypervisor runs one or more virtual machines is called, called host machine. जिस पर यह Hypervisor रन कर रहा है और इन सबको रन करने में हेल्प कर रहा है, इसको हम लोग क्या कहेंगे? Host machine. Each virtual machine is called guest machine. ठीक है, मतलब मेन कॉन्सेप्ट क्या है, ये multiple instance of operating system को रन करने देता है इस कंप्यूटर पे, इस storage पे, इस डिवाइस पे by the help of hypervisor. ठीक है, अब हम लोग देखेंगे आगे Hypervisor Types, कितने Types का Hypervisor होता है। मेनली जो आपका कॉन्सेप्ट था Virtualization का, वो यही था कि आपको एक एनवायरनमेंट क्रिएट करके दे सके कि आपको हर बार लाखों इन्वेस्ट करके हार्डवेयर खरीदने की ज़रूरत नहीं है। आप उस लेयर का यूज़ करके वर्चुअली कनेक्ट करके Cloud Computing होने के बाद यही फ़ायदा है। लाइक आप देखो, आप अपना गूगल storage पर अपना सारा कनेक्ट करते हो, एक लेयर के थ्रू कनेक्ट करते हो और अपने सारे इमेज को आप वहाँ पे डाल देते हो। तो इसमें क्या-क्या सुविधा हम लोगों को मिलती है कि ये वर्चुअली ऑल टाइम कनेक्ट होता है, हम लोग कनेक्ट कर सकते हैं और ये हमेशा अवेलेबल होता है। हम लोगों ने अपने गूगल ड्राइव पे पंद्रह पंद्रह जी बी का storage भर रखा है। तो ये क्लाउड है जो आपको storage के लिए स्पेस दे रहा है, वो भी ग्लोबली। हर कोई ये फीचर का यूज़ कर रहा है। कुछ आपको फ्री में मिल रहा है अकाउंट बनाने के साथ और कुछ आपको रेंटल मिल रहा है। लाइक आप जितना पे करोगे, लाइक, लाइक एप्पल का फ़ोन में क्या होता है, storage कुछ आपको देती है, लेकिन आई क्लाउड पे अगर आपको डालना है तो पे एंड यूज है। पर मंथ आप उतना यूज़ करोगे, पे करोगे तो आप यूज़ कर पाओगे। अब हम लोग देखते हैं Hypervisor Types. दो तरीके का होता है। पहला होता है हमारा bare metal, दूसरा होता है होस्टेड। अब डिफरेंस क्या है वो समझना है हम लोग को। Type 1 एंड type 2, बस यही दो टाइप का Hypervisor का टाइप होता है और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है समझना। बस थोड़ा सा डिफरेंस है, ज़्यादा कुछ नहीं है इसमें, थोड़ा डिफरेंस है, स्लाइट डिफरेंस है दोनों में। अभी हम लोग देखते हैं।
बस एक छोटे से इमेज से चीज़ों को क्लियर किया जाएगा। लाइक like, यहाँ आपका हार्डवेयर है, लाइक सीपीयू, मेमोरी, डिस्क है, ठीक है। फिर क्या है, कुछ चीज़ों को आपको बस थोड़ा ध्यान से देखना है। सी सेम here hardware, ठीक है, और यहाँ पर ये देखिए, ये जो लेयर है ये hypervisor है, हम्म, और इसके ऊपर क्या है, मल्टीपल operating system और ऐप है, V M one, V M two, V M three, V M four, ठीक है, app operating system, app operating system. हुआ क्या कि इसको हम लोग नेटिव भी कहते हैं। नेटिव मीन्स बेसिक आपका मॉडल ये है, जो अभी हम लोगों ने पहले भी देखा था कि हार्डवेयर है और सिंपली आपका एक hypervisor लेयर को जोड़ा और वर्चुअल मशीन्स को हम लोग कनेक्ट कर सकते हैं, करेक्ट। लेकिन होस्टेड में क्या होता है कि हार्डवेयर है और इसका खुद का अपना operating system है, ठीक है, इसका खुद का अपना होस्ट operating system है, host operating system. फिर यहाँ पर एक लेयर है virtual machine का, वीएमएम का, hypervisor का, और फिर ये कनेक्ट कर सकता है multiple V M one, V M two, V M three, lots of V Ms, virtual machines. क्या कॉन्सेप्ट हुआ कि यहाँ पर हार्डवेयर है, यहाँ पे भी हार्डवेयर है, ठीक है, लेकिन बेस मॉडल में क्या होता है, टाइप वन मॉडल में क्या होता है कि एक hypervisor को डायरेक्टली इंप्लीमेंट कर देता है उस हार्डवेयर पे, इसका अपना कोई operating system नहीं होता है, और उसके ऊपर multiple virtual machines like directly CPU पर hypervisor का लेयर लगा दिया, मेमोरी पे hypervisor का लेयर लगा दिया, ऐसा हुआ bare metal में। होस्टेड में, होस्टेड में क्या हुआ कि नहीं, इस हार्डवेयर का अपना भी operating system है, खुद का अपना operating system है, खुद का अपना ऐप्स भी है, ठीक है।
और वर्चुअल मशीन्स अपने operating system के साथ भी इस hypervisor लेयर के साथ कनेक्टेड है, ठीक है। तो ये था आपका hypervisor Types, या फिर हम ये बोल सकते हैं कि हम लोग का जो Virtualization प्रोवाइड होता है, Virtualization हम लोग क्रिएट करते हैं, तो वो Virtualization किस किस टाइप से हम लोग क्रिएट कर पाते हैं। ये hypervisor के Types थे। फिर हम लोगों का कॉन्सेप्ट होता है Virtualization के भी Types होते हैं। लाइक आप सीपीयू पे Virtualization लगा रहे हो, मेमोरी पे Virtualization लगा रहे हो, तो हम लोग अभी तक I think hypervisor का आपका कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा कि hypervisor एक लेयर है और वो कितने Types का होता है, ठीक है। अभी hypervisor टेक्निक के बारे में भी हम लोग देखेंगे कि क्या-क्या टेक्निक्स होते हैं। अभी हम लोग देखते हैं और इस क्लास को अभी क्लोज करते हैं हम लोग। आगे हम लोग Virtualization के Types को देखेंगे, Virtualization और hypervisor के टेक्निक्स को देखेंगे। मे बी एक क्लास और जिसमें आपका Virtualization और hypervisor का कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। अभी हम लोग बस ओवरव्यू लेकर के एंड करते हैं कि hypervisor जो होता है, Virtualization जो होता है, Virtualization के बेनिफिट्स क्या-क्या हैं। सॉरी, hypervisor नहीं, Virtualization के बेनिफिट्स क्या-क्या हैं। तो सिंगल ओएस इमेज पर मशीन, ठीक है। सॉफ्टवेयर <coughs> डिसएडवांटेज क्या था कि हम लोग सिंगल operating system को पर मशीन यूज कर रहे थे, बट इसके बेनिफिट से क्या कर रहे हैं हम लोग, multiple instance of operating system जो है सो हमारा क्रिएट हो पा रहा है एक हार्डवेयर पे, ठीक है। Virtual machines can be like can use multiple resources at a time. और uh, जो कॉन्सेप्ट मैंने बताया आपको कि मल्टीपल ओएस आपको खरीदने की ज़रूरत नहीं है हार्डवेयर, आप क्या करोगे, बस पे करो और यूज़ करो, पे करो यूज़ करो। जैसे आपको इतने सारे सीपीयू की ज़रूरत है, आपको मेमोरी की ज़रूरत है, storage के लिए मेमोरी की ज़रूरत है, तो आप क्या करोगे, पे करो एंड यूज़ करो। Multiple, multiple users, U one, U two, U three, multiple users एक साथ क्या करेंगे, इसको एक्सेस कर सकते हैं। तो मेनली Virtualization का कॉन्सेप्ट इतना ही था। Hypervisor का बेसिक बताया गया, उसका Types बताया गया, और जो भी एनआईसी का तैयारी कर रहे हैं उनका अलग से एक प्लेलिस्ट बनाया गया है, एनआईसी फुल डिटेल्स, वेब टेक्नोलॉजी का बताया गया है। अभी Cloud Computing जो है वो आपके एनआईसी के भी एग्जाम में पूछा जा रहा है और एनआईसी के सिलेबस में भी आपको Virtualization पढ़ना है। तो मेन ये बेसिक है, आप इसको छोड़ नहीं सकते, इसका कॉन्सेप्ट आपको पूछा जा सकता है।
और आगे हम लोग इसका डिटेल में थोड़ा देखते हैं कि Virtualization के बारे में और डिटेल्स में जानेंगे, उसके Types को जानेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। और कुछ भी क्वेरी हो तो प्लीज़ नीचे कमेंट में कमेंट करिए, या फिर मेरे मेल आईडी पे मेल कीजिएगा, जो कि डिस्क्रिप्शन में आपको मेन जो आपका चैनल है उसके प्लेलिस्ट में आपको दिया गया है, उसका डिस्क्रिप्शन में मेल आईडी, तो उस पर मेल ड्रॉप कर दीजिएगा अगर कुछ इंपॉर्टेंट हो तो। और एनआईसी के एग्ज़ाम के बारे में अपडेट यही है कि अभी इंटरनली कोई भी अपडेट नहीं आया है। अभी बस आप पढ़ते जाइए, नए नए चीज़ों को सीखते जाइए और क्लियर कीजिए अपना कॉन्सेप्ट। आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much, bye.